नमस्ते बच्चों, आप सभी का एक बार पुनः स्वागत है। बच्चों, हम कक्षा12 की हिंदी अनिवार्य, कक्षा12 की हिंदी अनिवार्य पर बात कर रहे हैं और अनिवार्य का व्यावहारिक व्याकरण का जो पोर्शन है उस पोर्शन में को चार खंडों में विभक्त किया गया है: शब्द शक्ति, छंद, अलंकार और पारिभाषिक शब्दावली। तो अलंकारों पर हम चल रहे थे। अलंकारों के पांच अलंकारों का एक वीडियो पूर्व में जारी हुआ था, नोट्स उसके पीडीएफ के रूप में लिखे हुए से वीडियो बनाया था और ये दूसरा वीडियो आपके समक्ष है। उस पहले वाले वीडियो का लिंक भी इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हम डाल देंगे। तो बेटा देखते हैं ये तीन अलंकार यहाँ। सबसे पहले देखेंगे रूपक अलंकार कि जब किसी पद में उपमेय व उपमान को एक रूप मान लिया जाता है, अर्थात जिस पद में न तो समानता प्रकट करने वाले शब्द हैं और न ही संभावना। समानता वाले तो उपमा होते हैं और संभावना वाले उत्प्रेक्षा होते हैं, वाले प्रकट करने वाले शब्द होते हैं, न ही संभावना प्रकट करने वाले शब्द होते हैं, अपितु उपमान एवं उपमेय को एक रूप ही मान लिया जाता है, वहां रूपक अलंकार माना जाता है। यदि किसी पद का विग्रह करने पर रूपी शब्द की प्राप्ति होती है, इस रूपी शब्द की प्राप्ति होती है तो उस पद में रूपक अलंकार माना जाता है। जैसे जानौषधि तो जान रूपी औषधि, विद्याधन विद्या रूपी धन। आगे एक पद दिया देखिएगा कि अवधेश के बालक चारी सदा तुलसी मन मंदिर में विहरे। कि अवधेश मतलब दशरथ के बाल, चारों बालक वो तुलसी के मन रूपी मंदिर में विराजमान रहते हैं। ये है तो मन मंदिर, मन रूपी मंदिर मतलब मन को ही क्या मान लिया, मंदिर। यहाँ मन को मंदिर रूप में मान लिए जाने के कारण रूपक अलंकार माना जाएगा। पहला। आगे कह रहे हैं कि बीती विभावरी जागरी, अंबर पनघट में डुबो रही, तारा घट उषा नागरी। देखिए अंबर रूपी पनघट, तारे रूपी घड़े, घट मनी घड़ा, और उषा रूपी नागरी। तो इस पद में ये तीन ऐसे पद आए हैं जिनमें रूपक अलंकार की प्राप्ति होती है। देखें कि विवेच्य पद में प्रातःकालीन समय का वर्णन करते हुए कवि ने आकाश को पनघट के रूप में, तारों को घड़े के रूप में तथा उषा को नगर में रहने वाली स्त्री के रूप में चित्रित किया है। अतः यहाँ रूपक अलंकार माना जाएगा। रूपक अलंकारकेभेद मुख्यतः दो भेद माने जाते हैं, अभेद रूपक और तद्रूप रूपक। तत्धन रूप, ये इसका संधि विच्छेदी प्रकार से होता है, तत्धन रूप। और अभेद मतलब जिनमें कोई भेद नहीं किया जा सके। अब अभेद रूपक के भी कुल मिलाकर तीन उपभेद में माने जाते हैं, एक तो सांग रूपक, एक निरंग रूपक और एक परंपरित रूपक। सांग रूपक जिसमें सधन अंग की समस्त अंग जिसमें शामिल हैं, निर्धन अंग की कोई ना कोई एक अंग वहां से लुप्त है, और एक परंपरित रूपक। देखते हैं सांग शब्द सधन अंग के योग से बना है, जिसका अर्थ है अंगों सहित। जिस पद में अपने समस्त अंगों सहित रूपक की प्राप्ति होती है वहां रूपक सांग रूपक प्राप्त होता है। यदि किसी पद में एक से अधिक रूपक की प्राप्ति होती है तो वहां सांग रूपक अलंकार माना जाता है। जैसे उदित उदयगिरी मंच पर रघुवर बाल पतंग, विकसे संत सरोज सब हर्षे लोचन भृंग। कि जैसे कि उदित उदयगिरी मंच पर, स्वयंवर के मंच पर रघुवर इस प्रकार से आए और तो उनको देखकर सभी संत विकसित हो उठे हर खुशी से और हर्षे लोचन भृंग, और आंखों रूपी जो उनके भृंग थे वो हर्षित हो गए। तो यहाँ दो चीजें हैं कि जिस प्रकार से सूर्य उदय होता है, सूर्य अपने पूर्व दिशा से उसे पर्वत की ओर से जैसे उदित होता है तो रघुवर बाल पतंग, तो जिस प्रकार से वो दिखाई देता है सूर्य, उसी प्रकार से राम भी स्वयंवर के उस मंच पर दिखाई दे रहे हैं। एक रूपता है विकसे संत सरोज सब। अब सूर्य को देखकर जितने सरोज, सरोज का मतलब पुष्प, जितने भी पुष्प थे पृथ्वी पर वो सारे विकसित हो गए, खिल गए, कली से पुष्प बन गए। और वहां अब राम के स्वयंवर की बात करें तो राम के स्वयंवर के समय जितने संत लोग वहां बैठे थे वे सारे विकसित हो जाते हैं, वे खिल जाते हैं। जैसे पुष्प खिलता है उसी प्रकार से वे भी खिल गए। हर्षे लोचन भृंग, और भृंग पुष्पों को खिला हुआ देखकर जिस प्रकार से भ्रमर हर्षित हो उठता है, उसी प्रकार से इन संतों की जो आंखें थी वो भी हर्षित हो उठी या उनमें भी खुशी छा गई। तो देखिए स्वयंवर के मंच को उदयगिरी, रघुवर को बाल पतंग या सूर्य के रूप में, संत को दर्शकों के रूप में, और यहाँ सरोज के रूप में, यहाँ लोचन के रूप में, यहाँ भृंग के रूप में, तो ये सारी चीजें जैसे आंख और भ्रमर दोनों को समान मान लिया गया है, तो सारे अंग एक साथ आए हैं, इसलिए सांग रूपक। निरंग रूपक, निरंग शब्द निर्धन अंग के योग से बना है, जिसका अर्थ होता है अंगों से रहित, अर्थात जब किसी पद में अंगों के बिना ही रूपक की प्राप्ति होती है तो वहां निरंग अलंकार माना जाता है। पहचान के लिए जहां केवल एक ही स्थान पर रूपक की प्राप्ति होती है वहां निरंग रूपक अलंकार माना जाता है। कि चरण कमल मृदु मंजू तुम्हारे, कि चरण रूपी कमल जो है, सॉरी कमल रूपी चरण जो है वो बड़े ही मृदु और सुंदर हैं तुम्हारे, कि तुम्हारे कमल रूपी चरण बड़े ही मृदु बड़े ही सुंदर दिखाई दे रहे हैं। विवेच्य पद में कवि कहता है कि तुम्हारे कमल रूपी चरण कोमल एवं सुंदर हैं। यहाँ केवल एक ही स्थान पर कम रूपक की प्राप्ति होने के कारण निरंग रूपक अलंकार माना जाएगा। पायोरी मैंने राम रतन धन पायो, राम नाम रूपी रतन धन प्राप्त किया, तो यहाँ भी निरंग रूपक। परंपरित रूपक में कि जब किसी दो स्थानों पर रूपक की प्राप्ति होती है परंतु एक रूपक को हटा लेने पर दूसरा रूपक स्वतः ही हट जाता है, वहां परंपरित रूपक माना जाता है। जैसे जय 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 गिरिराज किशोरी, जय महेश मुख चंद्र चकोरी। प्रस्तुत पद में भगवान शिव के मुख को चंद्र के समान माना गया है और हिमालय पुत्री पार्वती को चकोरी के रूप में प्रस्तुत किया गया है। अर्थात दो स्थानों पर रूपक है, लेकिन यदि गिरिराज किशोरी इसको हटा लेंगे, गिरिराज इसको महेश वाले को, तो गिरिराज किशोरी का अपने आप ही वहां से रूपक लुप्त हो जाएगा। यदि यहाँ महेश रूप मुख चंद्र रूपक को हटा लिया जाए तो पार्वती रूपी चकोरी स्वतः ही लुप्त हो जाएगा, क्योंकि चंद्र के बिना चकोरी का अस्तित्व ही समाप्त हो जाता है। इस प्रकार एक रूपक के हटने से दूसरा रूपक लुप्त हो जाने के कारण यहाँ परंपरित रूपक माना जाएगा। तद्रूप रूपक, जब किसी पद में किसी एक पदार्थ को दूसरे के रूप में मान लिया जाता है तो वहां तद्रूप रूपक अलंकार माना जाता है। इस अलंकार के पदों में प्रायः है दूजा दूजी दूजे, दूसरा दूसरी दूसरे अथवा अपर अथवा इनके समानार्थी शब्दों का प्रयोग होता है कि अवधपुरी अमरावती दूजी। अमरावती कहते हैं इंद्र के नगर को, तो अयोध्या है यह शासन प्रशासन और सुख या वहाँ के लोगों की जीवन चर्या जीवन स्तर को देखते हुए ऐसा लग रहा है कि जैसे दूसरी अमरावती ही है। तू सुंदरी सची दूसरी यह दूजो इंद्रराज। तो यहाँ दूसरी दूजो ये शब्द आने से यहाँ पर तद्रूप रूपक अलंकार माना जाएगा। अपर धनेश धनेश यह नह पुष्प नहीं पुष्पक आसीन। अपर का अर्थ क्या है? दूसरा। तो यहाँ भी क्या होगा? परंपरित रूपक तद्रूप रूपक अलंकार माना जाएगा। उसके बाद में है विरोधाभास। ये शब्द विरोध धन आभास के योग से बना है, अर्थात किसी पद में किसी विरोध वाली बात का आभास होता है तो वहां विरोधाभास अलंकार माना जाता है। पद देखेंगे कि या अनुरागी चित्त की गति समुझे न कोई, ज्यों ज्यों बूढ़े श्याम रंग त्यों त्यों उजलो होए। कि इस अनुरागी चित्त की गति को कोई समझ ही नहीं पाया है। यह ज्यों ज्यों जैसे जैसे बूढ़े मतलब डूबता है, श्याम रंग, श्याम मतलब सांवला काला, ये ज्यों ज्यों सांवले रंग में डूबता जाता है वैसे वैसे जैसे जैसे वैसे वैसे उजला होता जाता है। अब आप समझ सकते हैं कि सांवला या काला, काले रंग में डूबने से कोई कितना सफेद कैसे हो सकता है? उजला का मतलब सफेद होना कैसे हो सकता है? लेकिन यहाँ तो, तो हो गया विरोधाभास, लेकिन यहाँ श्याम का अर्थ है कृष्ण और उजला का अर्थ है पवित्र होना। तो कि इस अनुरागी, इस प्रेम करने वाले चित्त मन की गति को कोई समझ ही नहीं पाया है। यह जैसे जैसे कृष्ण के रंग में डूबता जाता है, रंग मानी भक्ति की भक्ति में डूबता जाता है, वैसे वैसे उजला या पवित्र होता चला जाता है।
लेकिन प्रथम दृष्टया इसको हम डूबे श्याम रंग त्यों त्यों उजलो होए कि डूबने श्याम रंग में डूबने से कोई कैसे उजला हो सकता है, ये विरोध ही आ सकता है। तंत्री नाद कवित रस सरस राग रतिरंग, अनबूढ़े बूढ़े तिरे जो बूढ़े सब रंग। कि कविता का रस है, तंत्री का नाद है, इनमें या रति का रंग है, इनमें सरस राग है, कोई राग है बहुत ही सुरीली राग है, उसमें जो अनबूढ़े हैं, जो उसमें डूबे नहीं, अनबूढ़े बूढ़े वो तो डूब जाते हैं, अनबूढ़े बूढ़े तीरे, अन जो बिना डूबने वाले हैं वो तो तीर जाते, वो वो तो डूब जाते हैं, और तीरे जो बूढ़े समरंग, जो सभी रंगों में डूब जाते हैं वो क्या करते हैं, वो तीर जाते हैं, उनको मोक्ष प्राप्त हो जाता है। तो ये था। एक अगला है कि सखी रे दो दो मेघ बरसे फिर भी मैं प्यासे के प्यासी। अब कोई कह सकता है कि मेघ मानी बादल, कि बादलों के बरसने पर भी कोई प्यासा कैसे हो सकता है, लेकिन यहाँ पर दो दो मेघ हैं आंखें, कि नायिका की दो दो आंखों, दोनों आंखों से अश्रुधारा बह रही है और वह प्रियतम के मिलन को प्यासी बैठी है। शीतल ज्वाला जलती ईंधन होता दृग जल का। अब ज्वाला शीतल कैसे हो सकती है? ज्वाला मानी आग होता है, और आग शीतल कैसे हो सकती है? और ईंधन होता दृग जल का। अब जल का ईंधन कैसे हो सकता है? आप आग में पानी डालोगे तो आग तो बुझ जाएगी, लेकिन यहाँ शीतल ज्वाला जलती मतलब हृदय में टीस उठती है कि, और ईंधन होता दृग जल का, और मैं अंदर ही अंदर जलती हूँ, और किससे? दृग जल से। दृग जल कहते हैं आंसुओं को। अतिशयोक्ति अलंकार कि जब किसी पद में रोचकता लाने के लिए शूरता, उदारता, विरह, प्रेम इत्यादि का अद्भुततापूर्ण या अत्यंत मिथ्यापूर्ण वर्णन किया जाता है तो वहां अतिशयोक्ति अलंकार माना जाता है। आड़े दे आले वसन जाड़े ही की राती, साहस के के नेह बस सखी सबे डिग जाती। कि आड़े दे आले वसन जाड़े हूं की राती, कि जाड़े की रात में भी जो सखियां हैं वो आले गिल्ले वस्त्र पहनकर आती हैं, क्योंकि इस सखी की विरह रूपी अग्नि में बाकी वो, वो भी जल रही हैं। इसलिए अब आप समझ सकते हैं कि सखी विरह में जल रही है तो वहां गीले वस्त्र पहनने की कहाँ जरूरत है, और वो भी सर्दी के मौसम में। लेकिन कवि ने विरह के वर्णन को और ज़्यादा बड़ा बनाने के लिए इसका अतिशयोक्तिपूर्ण वर्णन किया है। देखी सुदामा की दीन दशा, करुणा करी के करुणा निधि रोए, पानी परात को हाथ छुयो नहीं, नैनन के पग से जल, जल से पग धोए। तो आप समझ सकते हैं कि आंखों से इतना जल नहीं हो सकता कि उससे किसी के पैर धोए जाएं, तो यहाँ अतिशयोक्ति अलंकार माना जाएगा। आगे चलते हैं उदाहरण अलंकार। ये आपका अंतिम है कि जब किसी बात को कहकर उसके स्पष्टीकरण हेतु कोई जग प्रसिद्ध उदाहरण दिया जाता है तो वहां उदाहरण अलंकार माना जाता है कि जगत जनायो जिही सकल सो हरि जान्यो नहीं, जो आँखिन सब देखी आंख आंख न देखी जाही। कि जिसने भी इस संपूर्ण संसार को बनाया है उस हरि को कोई जान नहीं पाया है। जैसे आंखें जो हैं वो सब कुछ देख लेती हैं, लेकिन हम आंखों को नहीं देख पाते हैं। बड़ा ही सुंदर उदाहरण यहाँ पर दिया है। जो रहीम गति दीप की कूल कपूत गति सोए, वारे उजियारो करे बाढ़े अंधेरो होए। यहाँ पर उदाहरण अलंकार तो है ही है कि जैसे दीपक की गति भी कुल में जन्मे हुए कपूत की गति के समान होती है कि उसको जैसे दीपक को जलाने पर और कपूत का जन्म होने पर एक बार तो उजाला होता है, लेकिन बढ़ने पर, दीपक का बढ़ने का अर्थ है बुझाना और कपूत का अर्थ होता है उम्र दराज हो जाना, उससे अंधेरा हो जाता है, घर भर में दुख छा जाता है। और वैसे इस पद में आपको एक और बता दूं, वारे उजियारो करे बढ़े अंधेरो होई, बढ़ने से अंधेरा हो जाता है, इसमें विरोधाभास अलंकार भी माना जाएगा। न्यायालय में दया मांगने जब भी कोई कर फैलाए, ऐसा लगे कसाई के घर बकरे की माँ खैर मनाए। आप इसका अर्थ समझ सकते हैं कि जो रहीम रस होत है उपकारी के संग, बांटन वाले को लगे जो मेहंदी को रंग, कि उपकारी के साथ रहने वाले को भी जस मिलता है, बांटन वाले को लगे, बांटने वाले को जिस प्रकार से लग जाता है जो मेहंदी को रंग, कि मेहंदी को पीसने वाले के हाथ भी अपने आप ही रंग से रंग जाते हैं, उसी प्रकार से किसी भले आदमी के साथ रहने से हमें भी कहीं ना कहीं उसका प्रतिफल हमें भी बड़ाई मिलती है। तो दोस्तों आज के लिए फ़िलहाल इतना ही। अब नमस्ते, शुक्रिया, धन्यवाद। आप अपनी तैयारी जारी रखें और अब बहुत सारी शुभकामनाएं हमारी तरफ से आपको सादर प्रेषित हैं। चैनल पसंद आया हो तो सब्सक्राइब कीजिएगा, अन्यथा जाने दीजिएगा।